ओम शान्ती का अर्थ है मैं वो शान्त स्वरूप आत्मा हूँ ओम शान्ती है ना तो मैं शान्त स्वरूप आत्मा हूँ ये एक अर्थ दूसरा अर्थ है के हमारा बर्वात्मा पिता वो शान्ती का दात्थ है शान्ती का सागर है बन गई भगीरति गंगातू शिव का अवतार है नजरों से जिनकी हमें मिला बाबा का प्यार है मेहके जिन से प्रभु का गुलशन दादी गुलजार है बन गई भगीरति गंगातू शिव की अवतार है नजरों से जिनकी हमें मिला बाबा का प्यार है मेहके जिन से प्रभु का गुलशन दादी गुलजार है शत शत नमन तुमको दादी नमन तुमको शत शत नमन तुमको दादी नमन तुमको ओम शांती तो याद कर लिया ना पकात बूलना नहीं जब भी कोई टेंशन आवे ना तो ओम शांती का महा मंत्र दिल से कहना अर्थ से कहना आपका टेंशन बिलकुल सेकन में खतम हो सकता है रथ को समाल ते भी प्रभु से मिलाया वर्दान शिव का तेरे हस्तों से पाया हो रथ को समाल ते भी प्रभु से मिलाया बर्दान शिव का तेरे हस्तों से पाया गाथा गाता दादी तेरी सारा संसार है मेहके जिन से प्रभु का गुलिशन दादी गुलिजार है दादी न मन तुमको शत शत न मन तुमको एसी तपस्या दादी और समर्पन हर सांस में की सेवा बाबा का रथ बन हो एसी तपस्या दादी और समर्पन हर सांस में की सेवा बाबा का रथ बन अब्यक्त धाम में अब भी तो हो रहा दिदार है मेहके जिन से प्रभ का गुलिशन दादी गुलिजार है दादी नमन तुमको शत शत नमन तुमको कहते हैं कि ये तो मुसाफर खाना है आए है और चले जाना है लेकिन घर तो कोई होगा मुसाफर खाना तो सदा का घर नहीं होता तो हम आत्मा का घर कोण सा है वो घर है शांती दाम निर्वान दाम मुक्ती दाम जिसको लोग चाहते हैं मुक्ती मिर्च हैं मुक्ती मिर्च थी सद्गी ऐसी मां प्यारे की मूर शांती की ऐसी कहीं भी देखी न सूरत हो शांती की ऐसी कहीं भी देखी न सूरत शाधा सुमन अरपित करता देवी परिवार है मेह के जिन से प्रभु का उपवन दादी गुलजार है दादी न मन तुमको शत शत न मन तुमको दादी न मन तुमको शत शत न मन तुमको शत शत न मन तुमको